मेरा नम चबंग नौफिल है, मैंने आज तक 15 आर्टिफिचल ग्लेशेज बनाए हैं और लोग मुझे आइसमिन उफ इंडिया कहते हैं लदाखी में काववत है, बूप ना सास्तिन, मतलब अगर इंसान गीर जाए तो मिटी का सारा लिना पड़ता है लदाख तूरिजम के लिए एक बहुत ही अच्छा डेस्टिनेशन है, लेकिन अगरिकल्चर ही एक ऐसा चीज है जिस पर हम सर्वाईव कर सकते हैं लेकिन यहां का असली मसला जो है न वो पानी का है मैं बच्पन में एक ऐसे जमाने से गुजरा, जब यहां पानी की कोई दिक्कत नहीं थी मेरे सामने जो नदी है, उसमें इतना पानी आ जाता था हमारा मावबब लोग कहते थे कि सार बज़े के बाद उज़र बिलकुल वहां नहीं जाना अभी तो यह बिलकुल सूग गिया है और साथ-साथ ही यहां ग्लोबल वार्मिंग की वज़़स से ग्लीशेर जो सब खतम हो गिया है पीक में थोड़ा सा वाइट स्पॉट दिखाई देता है सेदियों में इतना पानी वेस्ट हो जाता है मैं यही सोचता हूँ कि इस पानी को कैसे कौन जरू करे इंसान दिन रत सोचता है तो कुछ न कुछ आईडिया आई जाता है एक दिन मैंने देखा मेरे गर के सामने जो पानी का नल है उससे दीरे दीरे पानी गिर रहा है और वो जो पानी एक जगे इकटा होकर कुछ टाइम में जम गया और एक आइस का पूल सा बन जाते हैं बिल्कुल एक ग्लेशिय की तरह तो मैंने नल्क के पानी से इंस्पिरेशन लेकर सोचा कि इसी तरह पहाड से जो मेंस्टीम आता है उसके फ्लो को स्लो कर दू और उसे एक जगा पर स्टोर कर दू तो वो एक ग्लेशिय जैसा बन सकता है इस तरह मैंने इस पानी को डाइवर्ट करके छोटे-छोटे डैम में जमा किया जिससे वो फ्रीज होके आइस बन गया समर में ये पानी पिगल के अग्रिकल्चर में काम आ जाता है तो ये आइडिया लेके मैंने 15 आर्टिफिशल ग्लेशियस बनाई स्टार्टिंग में तो कई-कई लोगों को यकीन ही नहीं आया वो असने लगे बोले ये फगल क्या बातें कर रहे इसलिके दिमाग में ही नहीं था कि एक किसान का लड़का भी तो ऐसा काम कहेगा दे ना दे अपना तरफ से कोशिश करना है अभी मैं 80 एस का मैंने जो कुछ किया है थोड़ा कुछ लोगों के काम में आगी है जो अपने मस्बूत एरादों से कुछ बढ़ा कर जाते हैं हर रोज हमें गर्व का एहसास कराते हैं वही लोग Invincible Indians कहलाते हैं INS विकरांद के फौलाद से बनावी ऐसे लोगों को सल्यूट करता है और आप से अपील करता है कि इनकी कहानियों को शेर करें आपके आसपास भी ऐसे Invincible Indians हों तो हमें बताएं हम उनकी कहानियां देश के कोने कोने तक पहुचाएंगे